दिवाली और छट पर दुसरे राज्यों से बिहार आने में प्रवासियों को बड़ी मुश्किलों का सामना करना होगा हवाई जहाज का किराया आसमान छूर रहा है तो ट्रेनों में बर्थ खाली नहीं है यहां तक की बसों में भी जगह नहीं मिल रही है हजारों रुपए खर्च करने के बाद भी टैक्सी तक उपलब्द नहीं हो रही परवतियोहार के इस मौसम में बड़ी संख्या में लोग देश के विभिन शहरों से बिहार अपने घर आते हैं जिनका टिकट अब तक नहीं हो पाया है उनके लिए सफर न सिर्फ मुश्किल भरा होगा बलकी भारी जद्दो जहद भी करनी पड़ेगी हवाई टिक्टो की बुकिंग की भारी मांग की वज़े से इनकी किमते बढ़ती जा रही है दिल्ली पटना मार्क पर 6-7,000 रुपे में उपलब्ध टिकट 7 नमंबर से 10,000 में मिल रहा है जैसे जैसे दिवाली करीबार ही है टिक्टो की कीमत बढ़ गई है 10 नमंबर को विस्तारा पटना फ्लाइट यूके 715 का किराया 24,497 रुपे है इसी दिन एयर इंडिया की फ्लाइट AI-407 का किराया 22,530 रुपे है जबकि इंडिगो की फ्लाइट 6E-2482 का किराया 19,615 रुपे है दिवाली के दिन भी 12 नमंबर को एयर इंडिया की दिल्ली पटना फ्लाइट का किराया 22,520 रुपे है दिवाली से छट के बीच इसके मुकाबले टिकटो की कीमत कुछ कम हुई है फिर भी सामान्य दिनों से इनका किराया 2 से 3 गुना है इस बीच भी किराया 12 से 18 हज़ार के बीच है जैसे जैसे तियोहार नजदी का रहे हैं किराय में बढ़ोतरी होती जा रही है बता दे कि मुंबई पटना मार्ग पर हवाई किराय में बढ़ोतरी आठ नवंबर से दिख रही है साथ नवंबर को इस मार्ग पर पच्चासी सो रुपे में टिकट उपलब्ध है लेकिन आठ नवंबर से किराया लगभग दो गुना हो गया है आठ नवंबर को इस पाइस जेट की एस जी 429 का किराया 13,890 रुपे हैं इसी दिन इंडिको की फ्लाइट 6E5173 का किराया 14,172 रुपे हैं आठ नवंबर को इस फ्लाइट संक्या 6E2043 का किराया 16,062 रुपे पर पहुँच गया है इस दिन इएर इंडिया की फ्लाइट AI 673 का किराया 29,995 रुपे तक पहुच गया है 10 नवंबर की इस पाइस जेट की फ्लाइट का किराया 17,144 रुपे हैं 6E24147 और इएर इंडिया की फ्लाइट का किराया 29,995 रुपे हैं दिवाली छट में यात्रियों की संख्या के लिहाद से ट्रेने कम पड़ रही है कुछ ट्रेनों में तो वेटिंग टिकट भी बंध है 3AC और स्लिपर में कई मार्गों तक वेटिंग 300 से उपर है इतनी भारी वेटिंग के बीच कनफर्म टिकट के लिए यात्रियों को ततकाल का भरोसा है दिल्ली पटना मार्ग पर तो दिवाली से दो दिन पहले संपुन करांती एक्सप्रेस की 3AC, 2AC और 1AC में रिग्रेट हो गया है विक्रम श्रीला एक्सप्रेस में भी 10 नवंबर को स्लीपर रिग्रेट हो चुका है तेजस राजधानी में 7 नवंबर से प्रतिक्षा सुची बढ़ने लगी है 3AC में 141 वेटिंग, 2AC में 25 वेटिंग, 1AC में 17 वेटिंग इसी दिन संपूर्ण क्रांती में स्लीपर में 147 वेटिंग, 3AC में 108 वेटिंग, 2AC में 69 और 1AC में 12 वेटिंग है ट्रेन और हवाई जहाज का टिकट नहीं मिलने पर बड़ी संख्या में लोग टैक्सी का सहारा लेंगे पाट से 7,000 टैक्सी इस दोरान पटना और बिहार के अन्य जिलो में यात्रियों को लेकर आएगी पटना टैक्सी यूनियन संख के सिवशंकर शर्मा ने बताया कि ओला और उबर की 1000 से 1200 टैक्सीयां केवल दिल्ली सहित अन्य शहरों से पटना पहुँचती है दिल्ली से पटना तक आने में लोगों का ओसत खर्च 30 से 35,000 रुपे के बीच पड़ता है इसमें टैक्सी भाड़ा लगबग 26,000 और टोल टैक्स 5,000 रुपे चुकाना पड़ता है